इस वक्त की चेजरिवाल ने बड़ा एलान किया है दो दिन बाद इस्तीफा दूँगा केजरिवाल की ओर से कहा गया बड़ी जानकारी केजरिवाल ने बड़ा एलान किया है जहांपर केजरिवाल सीएम पत से इस्तीफा देंगे तो लगातार विपक्ष की ओर से मांग की जा रही थी की लगातार अन्य पार्टियां मांग कर रही थी कि केजरुवाल अपने CMPAT से स्तीफा आखिर क्यों नहीं दे रहे हैं और केजरुवाल ने अभी बड़ा एलान कर दिया है कि दो दिन बाद केजरुवाल अपने CMPAT से स्तीफा देंगे यह बड़ी ख़बर बड़ी जानकारी अर्विन केजरुवाल इस्तीफा दे देंगे तो इस वक्त की यह बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जहां पर आम आदमी पार्टि के राश्ट्य स्योजा कर्विन केजरुवाल की ओर से बड़ा बयान दिया गया तमाम अन्य पार्टियों की ओर से लगातार निशाना सा और इसी के चलते अब देखिए बड़ा बयान अर्विन केज़ुवाल की ओर से दे दिया गया है अर्विन केजरुवाल ने कहा कि दो दिन बाद वो अपना इस्तीफा दे देंगे तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त की आप साजा कर रहे है के जुवाल ने बड़ा एलान किया है बड़ा बयान अर्विन के जुवाल की ओर से दिया गया है दो दिन बाद इस्तीफा दूंगा अर्विन के जुवाल की ओर से ये बड़ा बयान सामने आया है तो दो दिन बाद CM पत से अर्विन के जुवाल की ओर से इस्तीफा दिया जाएगा और ये बयान खुद अर्विन के जुवाल की ओर से सामने आया है ये बड़ा एलान अर्विन के जुवाल ने किया है और वो दो दिन बाद इस्तीफा देगा तो यह बड़ी खबर जहाँ पर अर्विन केश्रवाल की ओर से बड़ा एलान किया गया है दो दिन बाद अर्विन केश्रवाल अपने पत से इस्तीफा दे देंगे अर्विन केश्रवाल की ओर से साथ किया गया और कहा कि दो दिन बार मैं अपने पत्से इस्तीफा दे दूँगा, ये बयान अरविन केजिवाल की ओर से कहा गया, और साथ ही आपको बता दी कि अरविन केजिवाल ने बड़ा एलान किया है, दो दिन बाद CM पत से अरविन केज़िवाल इस्टीफा दे देदेंगे ये बड़ा एलान केज़िवाल के ये बडा बयान कर दिन बाद मैं अपने CM पत से इस्टीफा दे दूंगा तो लगातार अन्य पाचियों के ओर से भी मांग दी जा रही थी निशाना साधा जा रहा था जिस्टे चलते अब दीखी केजुवाल का ये बड़ा बयान सामने आया है केजुवाल ने साफ किया कि दो दिन बाद वो अपने CM पत से इस्तिफा दे देंगे केजुवाल ने कहा दिल्ली में कोई और आम आदमी पाठी का नेता CM बनेगा दिल्ली में दो दिन में बैठक होगी तो सभी की निगाहें इस बैशक पर टिकी हुई है और केजुवाल ने कहा दो दिन बाद इस्तीफा दूँगा CM पच से अब केजुवाल दो दिन बाद इस्तीफा देने जा रहे हैं तो यह तमाम बयान अर्विन केजुवाल की ओर से सामने आए दिल्ली से बड़ी ख़बार अर्विन केजुवाल की ओर से बड़ा एलान किया गया बड़ा बयान केजुवाल ने दिया और कहा कि दो दिन बाद मैं इस्तीफा हुई है कि अखिर इस वैठक में क्या कुछ फैसले लिए जाते हैं तो दो दिन बाद में स्तीफा दोनगा के जुवाल की ओर से यह कहा गया कि तो दिल्ली में कोई और आमादनी पार्टी का नेता सीएम बनेगा ये भी केजरवाल के और से कहा बढ़ी खबर आपको बता रहे हैं अर्बिन के जुरुवाल ने बड़ा एलान किया और कहा कि मैं दो दिन बाद कि दिल्ली में कोई और आम आदमी पार्टी का नेता अब देखना दिल्चस्ट होगा कि आम आदमी पार्टी का कौन सा नेता सीम बनता है दिल्ली में दो दिन बाद बैठक होने जा रही है वो सकता है इस बैठक में ये फैसला किया जाए कि अर्बिन के जिवाल के बाद अब दिल्ली में कौन आम आदमी पाटी का अन्य नेता सीम बनेगा। केजरुवाल ने बड़ा एलान किया है, ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। दो दिन बाद मैं स्तीफा दूँगा केजरुवाल की ओर से कहा गया। दिल्ली में कोई और आम आदमी पाटी का अन्य नेता सीम बनेगा। दो दिन बाद बैठक होने जा रही है, कयास लगाये जा रहे हैं। इस बैठक में दिल्ली के अगले सीम का फैसला हो सके। देखना दिल्चस्क होगा कि अर्विन केजरुवाल के बाद आम आदमी पाटी का कौन सा नेता सीम बनता है। तो ये तमाम बयान अर्विन केजरवाल की ओर से दिये गए हैं जहां पर लगातार अन्यपाटियों की ओर से भी केजरवाल पर निशाना साधा जा रहा था जब वो जेल में भी बन थे तब भी अन्यपाटियों की ओर से लगातार ये सवाल उठाए जा रहे थे कि आखिर दिल तो दिल्ली से ये बड़ी कबर केजरुवाल ने बड़ा एलान किया है और केजरुवाल ने ये कहा कि मैं दो दिन बाद मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दूँगा साथी कहा कि दिल्ली में कोई और आमादमी पाठी का नेता मुख्यमंत्री बनेगा दिल्ली में दो दिन में बैठक होगी और कयास लगाये जा रहे हैं बैठक में फैसला लिया जाए कि अगला मुख्यमंत्री कोन होगा दो दिन में CM की कुर्सी अर्विन के जुवाल छोड़ देंगे जिसका एलान उनकी ओर से किया गया है तो अब सियासी हलचल तेज हो गई है के जुवाल की ओर से जो एलान किया गया है उस पर अब सभी की निगाहे टिकी हुई है क्योंकि लगतार अन्य पाठियों की ओर से भी निशाना साधा जा रहा था जब केजरिवाल जेल में भी बन थे तब भी अन्य पाठियों की ओर से सवाल उठाय जा रहे थे कि आखिर किस तरह से अर्विन केजरिवाल क्योंकि दिल् चल मचा दी है क्योंकि केजरवाल ने साफ किया है कि दो दिन बाद वो मुख्यमंत्री पज से स्टीफा दे देंगे और उन्होंने ये भी साफ किया है कि आम आदमी पार्टी का कोई और नेता सीम बनेगा तो केजरवाल ने बड़ा एलान किया दिल्ली में दो दिन में बैठक होगी ये भी साफ किया गया तो दिल्ली में कोई और आम आदमी पार्टी का नेता मुख्यमंत्री बनेगा केजरवाल की ओर से ये तमाम बाते कही गई ये बड़े अलान के जुवाल की और से किये करें और इसी कबर पर जादा जानकारी के साथ हमारे साथ हर्याना बीरोचीफ दीपक शर्मा चुड़ चुड़ चुके हैं दीपक जी देखिया केजरिवाल के और से बड़ा बयान दे दिया गया है किस तरह से देखा जाए जी बिल्कुल अगर बात करें तिहार जेल के जमानत में बाहर आने के बाद अर्विन्द केजरिवाल की तरफ से आज दिल्ली में पार्टी मुक्षाले पहुचे बगादा एक अपनी बात उन्होंने तमाम कारे करता हूं के सामने रखी अर्विंद केजरीवान ने अपनी बात रखी तो बार बार यह कहीं जो है पहले भी इस्टीफा दे सकते थे लेकिन वही होता जो दूसरे राज्यों में उन्होंने उधारण दिये कई राज्यों के लेकिन उनका कहना है उन्होंने तिरे दोर से केंद्र पर को अर्विंद केजरीवान ने वहीं अपनी पद्र कर। आर्विंद केजरीवान ने पाथ के लेकिन निंखन दोर से कंड़े और मुख्य मंद्री नहीं रहें गे मुक्खर मंद्री तो बारा कप बनेंगी यह पपल्लिक रैकर पर दिल्ली की सरकार कारेकाल है तो ऐसे में जनवरी में विजान सबाइके चुनाव होने हैं दिल्ली में इसको उससे भी कहिना करें जोड़ के देखा जा रहा है अर्विन केजरिवाल निर्दोष है या नहीं है अगर पब्लिक निर्दोष साय करती है तो वो दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे यानि कि अब जनवरी तक किसी और को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा ये कहिना कहीं आज के उनके बेहानों से तपश्टा ये और बात कहीं कि मनीज सितोधिया भी मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे उन्होंने अपना और मनीज सितोधिया का दोनों का तपश्ट करा कि ये दोनों मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे ये पब्लिक के पीछ में करेंगे उनका कहना है कि तमाम जगाओं पर कारवाई की बात कर रही थी वो तमाम तथे अपने रखेंगे और अगर पब्लिक जो चाहेगी वो होगा उन्होंने सीधे तोड़ते कहा कि विजानतवा चुनाव नजदीग है यह पब्लिक तै करेगी हाला कि तै वो वोट से होग और अगर उनको दोबारा से मोका मिलता है तो ही वो सीएम मनेंगे तब तक वो मुख्य मंदरी नहीं रहेंगे ना कोज अरविंद केजरिवाल ना ही मनीश्री तोडिया तो ऐसे में कौन मुख्य मंदरी होगा यह दो दिन में तै किया जाएगा पार्टी के जो विधाय का व अब केजरिवाल के ओर से इस्तीफा क्यों दिया जा रहा है? इस्तीफा दे रहे हैं, दो दिन बाद इस्तीफा दे लेंगे, उनका कहना ही कि नया मुख्य मंतरी कोनों का वो तय होगा, इसलिए उन्होंने जेल में रहते हैं, उनको लगता था कि जेल में रहने से मैं घबरा जाऊंगा, जेल में नहीं रहा है, यह तमाम बाते साथते उनका कि अब दो दिन बाद अपना इस्तीफा देंगे और इस्तीफा देने के बाद ना खुद नामनिज्टी दोदिया कोई मुख्ये मंतरी नहीं बनेगा पब्लिक के बीच में रहेंगे पब्लिक के बीच आकर के जवाँ माँफेंगे जो आरोप है उसके तर्थे सामने रखेंगे और पबलिक तय करेंगी कि मुख्यमंत्री दो होने चाहिए या नहीं वो दोशी है या नहीं मिर्दोश है या नहीं उसको लेकर उनका कहना है कि अब यह लोग तय करेंगे तो इसको लेकर के आप कहिना कि यह चुनावी भी का जा सकता है जन्वरी में विधा विधान सावाद चुनाव को लेकर और उससे पहले केजरी वाल का एक यह बड़ी अगर रणीती का इससा भी का जा सकता है एक जब तो केंदर सरकार पर निशाना साधना मुख्यमंतरी कोनों का यह दो दिन में प्रस्ट किया जाएगा लेकिन लोगों के भी जाना रेलियां कर पा समय करना, एक संदेष देना यह कहींआ रणीती km देखा जाता है और खास कर जब चुनाव को अगर बात करे तो का दौण और तेज हो गया और हाथ तोर बेसका असर हर्याना में भी नजर आएगा क्योंकि हर्याना में भी स्विधानताबाद चुनाओं में आमाती पार्टी ने अपने उमीद्वार उता रहे हैं और यसे में अर्विन केजरीवाल आने वाले दिनों में दिल्ली जनसभाँ दीपक जी केजरिवाल के बयान से कई तरह के सवाल खड़े होते हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि आखिर आप आम आदमी पार्टी के कौन से नेता को सीयम पद मिलने जा रहा है और दो दिन में केजरिवाल की ओर से भी साफ किया गया है कि बैठक होगी क्या उस बैठक मे निर्णने लिया जाएगा? निर्णने लिया जाएगा? जरूरी नहीं है कि जो भी मुख्य मंतरी होगा वो विधायक भी हो. विधायक होना चाहिए लेकिन उसके लिए छे महीने का समय होता है. और समय के अगर बात करें क्योंकि अब विधांताबा चुनाव नजदीक है दिल्ली के. दिसंबर या जनवरी में आचार सहीता लग जान है. और हला कि उसकुनाव के बाद तो दोबारा तैय होगा. अगर हम आदी पाटी का बहुमत आता है तो यह तमाम बाते हैं. लेकिन केवल विधायकों में से किसी को मुख्य मंतरी बनाया जाए. ऐसे कहना ज़र नहीं लेकिन को कोई विधायक ना भी हो उसको भी आर्विन क केजरिवाल मुख्य मंतरी के दोर पर सामने रख सकते हैं. ऐसे कि कारेकरता को भी प्रमुट कर सकते हैं कि उसको उन्होंने मुख्य मंतरी बना दिया तो उनका नज़री की हो और यह कहिना कहिन इसको लेकर कि हाला कि दो दिन में स्टिस परश जरूर होगी जी. चलिए ठीक